नवस्कार हमारे यूट्व चानल में आप सभी का बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ प्रिया कुछ समय पहले चर्चा में आए बिहार के मुजफरपुर के बालिका ग्रह में हुए 24 लड़कियों के साथ रेप की गूज अब दिल्ली आप पहुचिये खबर है कि 4 अगस्त यानी की चनिवार को दिल्ली के जंतर मंतर पर एक बड़े धरणे का आयूजन किया गया है इस धरने का आयूजन बिहार के नेता प्रतिपक्ष और वुप्प मुख्य मन्तरी तेजसी यादव ने किया जनकारी है कि इस धरने में तेजसी यादव के साथ कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी और दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केज्रिवाल भी शामिल होंगे तेजसी यादव ने गुरुवार शाम को ट्वीट कर इसकी जनकारी दी और अपील किया कि इस धरने में आम लोग भी उनके साथ भाग ले तेजसी ने कहा कि नितीश सरकार बलगकारियों का संग्रक्षन करेगी मुझफःपूर के इस मामले को सुप्रीम कोर्ट ने खुद संग्यान में लिया और बिहार सरकार को निर्देश दिया है कि इसकी जाच बिना किसी बाद है के कराई जाए जी हाँ मुझफःपूर बालका ग्रट कान में आज एक नया मोड आया जब सुप्रीम कोर्ट ने खुद इस मामले का स्वता संग्यान ले लिया सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को सुवो मोटो कॉग्निजन्स के आधार पर बड़ी बाते स्टेट यानि की राज्य सरकार जो नितीश सरकार है उसको और केंद सरकार को नोटिस की तौर पर भेज दिया सुप्रीम कोट ने सुवो मोटो कॉगनिजन्स में कहा कि राज्य सरकार इस मामली को ज़ादा बहते तरीके से देखे और बिना किसी रोग टोक के इसकी जाज करवाईए तो कुल मिलाकर मुजफरपूर बालिका ग्रहकान में आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण था क्यूंकि अब जो सुप्रीम कोट ने सुवो मोटो कॉगनिजन्स किया है इसके कई सारे माईने हैं सीब्याई इसकी जाज मुजफरपूर में कर चुकी है अब कहीं न कहीं सीब्याई को भी इस मामले में सुप्रीम कोट के प्रती अपनी जवाब दे ही निर्धारत करनी पड़ेगी सुप्रीम कोट ने भी अपनी जो डे टुडे इन्वेस्टिगेशन से उसका जवाब सीब्याई को सुप्रीम कोट को देना पड़ेगा यही नहीं अब यह मामला कहीं न कहीं अंतराष्ट्रे मीडिया का भी coverage केंद्र होता जा रहा है परसोही अल जजीरिया नाम की मीडिया संस्थान ने इस खबर को रिपोर्ट किया था कुल मिलाकर इस मामले में पिछले कोच समय से जो आरोप प्रत्या रोप का सिलसला चल रहा है इसमें 34 बच्चियों के साथ रेप की पुष्टी हो चुकी है अब यह मामला अंतरष्ट्रे भी होता जा रहा है जरा सोचे किस कदर आज लोगों में हवस पैदा हो गई है कि एक बालिक का सुधार ग्रै जहां पर बच्चियों को उनको सुधार उनका भविश्य बनाने के लिए भेजा गया था वहाँ पर इस तरीके के कांड हो रहे हैं ऐसा ये बहुत दुख की बात है कि ऐसा सरकार के नाक के नीचे से ऐसे कांड हो रहे हैं अब देखना हो यह होगा कि आगे सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या कुछ एक्शन्स लेती है और जो धरना दिली में होगा इस पर किस तरीके के लोगों के क्या विचार आते हैं और कैसा positive attitude देखने को मिलता है जनताम तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे like करें, share करें, subscribe करें नमस्कार